नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CGTET 2024 अर्थात छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए फाइनल आंसर जारी कर दिया गया है, Result भी जारी कर दिया गया है कक्षा एक से पाँच प्राथमिक स्तर का जो CGTET परीक्षा हुई थी वो। और पहली बार यहाँ पे कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है जो इससे पहले जितनी भी बार CGTET की परीक्षाएं हुई हैं उसमें देखने को नहीं मिला था। तो क्या है वह चीज़, ये सब आगे आपको जानने को मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काले रंग में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, दबाइए। उसके बाद बेल आइकन घंटी का चिन्ह दिखेगा, उसे दबाइए ताकि आपको इस तरह के जानकारी वाले वीडियो देखने को मिल सकें। तो ऐसा पहली बार किसी फाइनल आंसर में देखने को मिल रहा है CGTET के कि अगर कोई प्रश्न है उसका विकल्प ए आपने चुना है तो आपको एक नंबर मिलेगा। अगर उसका विकल्प आपने सी चुना है तो भी आपको एक नंबर मिल जाएगा। अगर आपने उसका विकल्प डी चुना है तो भी आपको एक नंबर मिल जाएगा। तो ये कैसे हो रहा है, तो आगे देखते हैं इसमें क्या है। इसीलिए तो कह रहे हैं यहाँ पे कि कुछ नया है। चारों विकल्प भी सही हो सकता है, दो विकल्प भी सही हो सकते हैं, तीन विकल्प भी सही हो सकते हैं। और ऐसा इससे पहले CGTET में देखने को नहीं मिला था। चार में से एक विकल्प ही सही होता था या प्रश्न डिलीट हो जाता था, विलोपित हो जाता था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। ये देखिए, छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर Final Answer Key, CGVYAPAM का Final Answer Key है। टीटी 2024 प्राइमरी लेवल कक्षा एक से पाँच के लिए जो होता है। और तेईस छः दो हज़ार चौबीस को यह परीक्षा हुई थी साढ़े नौ से बारह पंद्रह तक। उसका यह model answer sorry final answer है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि विकल्प तो चार होते हैं हर प्रश्न में, ए बी सी और डी, और आंसर में वही देखने को मिलता है, या तो ए या तो बी या तो सी या तो डी या फिर स्टार। स्टार का मतलब होती है होता है वह प्रश्न डिलीट कर दिया गया है, वह प्रश्न विलोपित कर दिया गया है, वह प्रश्न कैंसिल कर दिया गया है, तो होता है। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे फाइनल आंसर में A B C D star के अलावा आपको कुछ अन्य अक्षर देखने को मिल, मिल सकते हैं, I J K L M N O P Q R S T. तो आप देखेंगे यहाँ पे आप देख लीजिए प्रश्न तीन सेट ए के लिए यहाँ पे तीनों सेट का आंसर दिया गया है, set A, set B, set C, set D, पूरा एक से 150 प्रश्नों का आंसर दिया गया है, set A, set B, set C और सेट डी का। तो आप देखेंगे यहाँ पे कि तीसरे प्रश्न में सेट ए के तीसरे प्रश्न में टी लिया गया है आंसर। अब विकल्प तो ए होता है, बी होता है, सी होता है, डी होता है, और अगर विलोपित हुआ है तो स्टार होता है। हालांकि यहाँ पे किसी में भी स्टार नहीं लगा है, यानी कि किसी भी प्रश्न को विलोपित नहीं किया गया है। जैसे ये टी वाला पहले वाले CGTET की तरह स्टार लगा होता, अगर इससे पहले जो CGTET हुआ है उसके हिसाब से, लेकिन यहाँ पे टी आंसर दे के वहाँ पे आपको विकल्प ए, सी और डी तीनों को सही माना गया है। अर्थात आपने ए चुना है तो भी आपका सही है, किसी ने सी चुना है उसका भी सही है, किसी ने डी चुना है उसका भी सही है। तो ये सब चीज़ें हैं जो CGTET की Final Answer Key में पहली बार देखने को मिल रहा है अभी तक। इससे पहले 11 में भी हुआ है, 14 में हुआ है, 16 में हुआ है, ठीक है, कई बार हो चुका है। तो आप देखेंगे कि ये पहली बार देखने को आपको मिलेगा CGTET के Final Answer Key में। तो फिलहाल आपको टी देखने को मिला है। आपको इसी तरह से आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए आई भी हो सकता है, जिसमें ए और बी के लिए आई दर्शाया जाएगा, ए और सी के लिए जे, ए और डी के लिए के, ए बी और सी तीनों के लिए एल, ए बी डी के लिए एम, इसी प्रकार ए बी सी डी चारों सही होगा तो एन, बी और सी अगर सही है तो ओ, बी और डी सही है तो पी, बी सी और डी सही है तो क्यू, सी और डी सही है तो आर, और ए सी और डी सही है तो टी। तो इस फाइनल आंसर में आपको कई टी विकल्प देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि एक अभी तीसरा था और वहीं पे आप और देखेंगे सेट बी में भी टी है, सेट सी में टी है, सेट डी में टी है। मतलब एक प्रश्न है जिसका आंसर टी लिया गया है। अधिक प्रश्न तो यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे हैं टी या अन्य अक्षर वाले, बाकी सभी या तो ए बी सी या डी में है। सिर्फ एक प्रश्न हमको देखने को मिला हर सेट में एक प्रश्न जो टी लिया गया है। तो ये था नया चीज़, और इस तरह से आजकल VYAPAM में आंसर दिया जाता है। वीडियो लाइक कर दीजिए, जानकारी नया मिला है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कर दीजिए, और कमेंट बॉक्स में लिखिए, अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम जहां चाहे आप इसको शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।